नमस्कार आप सभी को। तो आज हम लोग disel cycle हमारे चैनल पर डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो फिर disel cycle के लिए जैसा कि मैंने समझाने के लिए यहाँ पर बना दिया है कि किस तरह से पिस्टन मूव करता है, ठीक है, disel cycle में। तो जैसे कि सबसे पहले होता है सक्शन, फिर होता है कंप्रेशन, फिर होता है एक्सपेंशन और एग्जॉस्ट। ये चार जो स्टेज हैं ये आपको ज़रूर याद रखने चाहिए, ठीक है। कहीं भी अगर सेमेस्टर में या फिर कहीं भी आपको लिखना हो किसी भी एग्ज़ाम में, और समझने के लिए भी ये पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो होता क्या है कि एयर पास होती है, एयर को यहाँ से सक करता है, ठीक है। वन से टू स्टेज में, वन से टू में क्या किया जाता है कि एयर यहाँ पे सक होती है। फिर क्या होता है कि सक होती है, फिर यहाँ से फ्यूल भी आता है, तो टू से थ्री में कंप्रेशन होता है यहाँ पर, ठीक है। अब ये जो एयर है, एयर यहाँ से ऐसे सक की जा रही है, ठीक है। अब सक करने के बाद यहाँ पर अब इसको कंप्रेशन, कंप्रेस किया जाएगा, ठीक है। अब ये कंप्रेस होगी, फिर उसके बाद क्या होगा कि कंप्रेस होने के बाद यहाँ पर जब ये वो होगा, प्रेशर ज़्यादा बढ़ेगा, तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली ये विस्फोट करेगा या फिर वो करेगा, मतलब पिस्टन को नीचे की तरफ ठेलेगा, ठीक है। ठेलेगा तो फिर यहाँ पर क्या होगा कि ये थ्री से फोर ये हमारी स्टेज होगी। और फिर अंतिम में क्या होगी कि जो भी रेसिड्यूअल फ्यूल रहेगी और फिर एयर रहेगी वो सारी बाहर निकल जाएगी, ठीक है, एग्जॉस्ट हो जाएगा फोर से फाइव। और फिर उसके बाद क्या होगा, वापस से यही प्रक्रिया चलती रहेगी, ठीक है। तो जैसे कि यहाँ पे होता क्या है कि पिस्टन ऊपर जब जाता है, अपनी ऊपर की पोजीशन पे रहता है, तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, टॉप डेड सेंटर, याद रखिएगा, T D C, T D C लिखते हैं या फिर टॉप डेड सेंटर, इसी को टी डी सी बोला जाता है, ठीक है। और जब ये नीचे रहता है, जब यही पिस्टन नीचे आ जाता है, मतलब अपनी फाइनल, अब इससे ऊपर नहीं जा पाएगा, तो वहाँ पे उसको टॉप डेड सेंटर कहते हैं। और जब ये नीचे आता है तो अपनी एकदम जब नीचे वाली पोजीशन पे होता है तो उसको क्या कहते हैं, बॉटम डेड सेंटर, ठीक है, बॉटम डेड सेंटर। अब आते हैं हम लोग इसके पीवी डायग्राम पे। पीवी डायग्राम और इसका टीएस डायग्राम, ये दोनों देखते हैं। तो पीवी डायग्राम में क्या हो रहा है, पहले तो पहले तो सक कर रहा है, सक कर रहा है, प्रेशर बढ़ नहीं रहा है। फिर उसके बाद हो क्या रहा है, वॉल्यूम बढ़ रही है बस। तो वन से टू तक सक्शन का काम चल रहा है, ठीक है। अब होगा क्या कि हम लोग कंप्रेशन करेंगे, कंप्रेस करेंगे तो जाहिर से बात है कि प्रेशर तो इंक्रीज होगा ही, बहुत तेज़ी से इंक्रीज होगा जब कंप्रेस करेंगे हम लोग। तो फिर यहाँ से लेकर के ये ऐसे हम लोग कुछ इसे इंक्रीज कर दिए, तो ये हमारा आ गया टू से थ्री, ठीक है। अब क्या हो रहा है, कंप्रेशन के बाद क्या हो रहा है, हम लोग का आता है एक्सपेंशन। तो एक्सपेंशन में क्या हो रहा है कि प्रेशर तो फिर से जब ये एक्सपेंड करेगा तो फिर उसके बाद जो कंप्रेशन जो अंतिम में जो दबा रहेगा, जब विस्फोट होगा तो विस्फोट होने के बाद उस टाइम पे भी वही प्रेशर रहेगा और उसकी वजह से जो एक्सपेंशन होगा उस तक भी वही प्रेशर रहेगा, उस टाइम पीरियड तक भी तो वही प्रेशर रहेगा उस टाइम पीरियड तक। तो बस वहाँ पे वॉल्यूम इंक्रीज हो रही है, वॉल्यूम इंक्रीज हो गई, ठीक है। अब देखते हैं अब क्या होता है कि ये हो गया हमारा थ्री से फोर, अब हम आ गए और अंतिम में क्या हो रहा है, एग्जॉस्ट। तो एग्जॉस्ट में क्या हो रहा है, हमारी जो वॉल्यूम है वो फाइनली डिक्रीज हो रही है, डिक्रीज होते जा रही है धीरे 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 धीरे, प्रेशर भी रिड्यूस होते जा रहा है, होते जा रही, होते जा रही, होते जा रही। और फिर उसके बाद क्या होगा हमारा, हम ये पांचवा स्टेज और फिर उसके बाद हम लोग फाइनली यहाँ पर आ जाएंगे। फिर उसके बाद क्या होगा, यहाँ से डायरेक्ट ये इससे जाएगा, ऐसे जाएगा, मतलब यहाँ पे जाएगा डायरेक्ट, ये कंप्रेशन होगा, फिर उसके बाद एक्सपेंशन, फिर वापस एग्जॉस्ट। तो इस तरह से हमारी disel cycle चलती रहती है, कुछ इस तरह से, ठीक है। अब आते हैं हम लोग इसके टी एस डायग्राम को भी देख लेते हैं। टी एस डायग्राम में क्या है कि टेम्परेचर और एस क्या है यहाँ पे, एंट्रोपी, ठीक है। एंट्रोपी को हम लोग एस से रिप्रेजेंट करते हैं। तो यहाँ पर क्या होगा कि सबसे पहले ये हो, यहाँ से शुरू करते हैं, टू से थ्री तक, यहाँ पे कंप्रेशन हो रहा है, कंप्रेशन हो रहा है, कंप्रेशन हो रहा है, तो एंट्रोपी कांस्टेंट रहेगी, एंट्रोपी कांस्टेंट रहेगी तो फिर डायरेक्ट हम लोग क्या होगा, यहाँ पर टेम्परेचर रेज होगा, जाहिर सी बात है टेम्परेचर रेज होगा। फिर उसके बाद क्या होगा कि ये हमारा डायरेक्ट एक्सपेंशन में, मतलब जो वो रहेगा ये बढ़ता जाएगा हल्का हल्का, थ्री से फोर, फिर वापस आएंगे हम लोग, ये हो गया हमारा एग्जॉस्ट, और फिर हम लोग का ये यहाँ से ऐसे। तो कुछ इस तरह से हम लोग का टी एस डायग्राम बनेगा। एक बार फिर से मैं आपको टी एस डायग्राम एक्सप्लेन करता हूँ, मैं बताता हूँ कि यहाँ पे जैसे कि हम लोग सेकेंड, सेकेंड से हम लोग यहाँ पे डायरेक्ट हम लोग टेम्परेचर तो रेज हो नहीं रहा है यहाँ पे, ठीक है। सेकेंड से थर्ड स्टेज में टेम्परेचर तो सॉरी टेम्परेचर तो रेज हो रहा है, एंट्रोपी नहीं चेंज हो रही है, ठीक है, एंट्रोपी नहीं चेंज हो रही है। फिर उसके बाद थर्ड से फोर्थ तक में टेम्परेचर ग्रेजुअली धीरे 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 बढ़ते जा रहा है और फिर एंट्रोपी भी बढ़ती जा रही है इसकी, ठीक है। फिर होता क्या है कि एंट्रोपी फिर से कांस्टेंट हो जाती है, कांस्टेंट हो जाती है, फिर फोर से ये आइसेंट्रोपिक प्रोसेस होने के कारण होती है, ठीक है। फिर उसके बाद फोर्थ से फिफ्थ तक में टेम्परेचर हमारा ड्रॉप करता है, फिर वापस से ये सेकंड पोजीशन पे आता है, सेकंड स्टेज पे, ठीक है। तो इस तरह से हमारा ये टी एस डायग्राम बन जाता है। Okay, thank you everyone, wait for my next video, thank you.